हाय एवरीवन, सो आज हम सीखने वाले हैं indents और TABS के बारे में। सो, इंडेंट का मतलब क्या है? इंडेंट का मतलब है कि अपने टेक्स्ट को एक्चुअल मार्जिन से थोड़ा आगे स्टार्ट करना। सो, अब मार्जिन क्या आता है? What is margin? आप यहाँ पर देखिए, यह है पेज, यह है पेज का एज और यहाँ पर से हम टेक्स्ट चालू कर रहे हैं। यह एज और यहाँ पर टेक्स्ट के बीच जो गैप है उसे हम कहते हैं मार्जिन। सो, आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर टेक्स्ट है और ये पूरा टेक्स्ट यहाँ मार्जिन से स्टार्ट है। अब हम चाहते हैं कि हमारी फर्स्ट लाइन मार्जिन से थोड़ा आगे स्टार्ट हो। तो तब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर हमारा इंसर्शन पॉइंट रखेंगे और अब अपने कीबोर्ड से प्रेस करेंगे टैब की। सो आप देखिए यह लाइन इंडेंट हुई है। अब यहाँ मार्जिन है और यहाँ टेक्स्ट है। सो ये है इंडेंट का मीनिंग। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि हम indents और TABS को क्यों यूज़ करते हैं। indents और TABS अपने टेक्स्ट को एक स्ट्रक्चर देते हैं, उसे नीट दिखाते हैं। अगर हमें कुछ टेक्स्ट को सेपरेट करना है, डॉक्यूमेंट में है, सो जो भी टेक्स्ट को अगर हमें सेपरेट करना है, चाहे अगर हमें सिंगल लाइन को इंडेंट करना हो या फिर पूरे पैराग्राफ को इंडेंट करना हो, तब हम इन्हें यूज़ करते हैं। I hope कि आपको इसका एक्सप्लेनेशन समझ आ गया। अगर नहीं भी आया तो इस क्लास के एंड तक आप समझ जाओगे। Okay, so let's begin our class. आप यहाँ पर देखिए, यह है टैब सेलेक्टर और यह है रूलर। अगर आपके सिस्टम में रूलर डिस्प्ले नहीं हो रहा है तब आप यहाँ व्यू टैब पर क्लिक करें और यहाँ इस रूलर के बॉक्स को चेक कीजिए। अभी तो यहाँ बॉक्स चेक है इसलिए यहाँ पर रूलर डिस्प्ले हो रहा है। सो, अब आप यहाँ पर देखिए इन इंडेंट मार्क्स को, ये फर्स्ट लाइन इंडेंट, ये है हैंगिंग इंडेंट और ये है लेफ्ट इंडेंट और यहाँ पर है राइट इंडेंट। इन इंडेंट की हेल्प से हम अपने टेक्स्ट को मूव कर सकते हैं। सो, अब हम देखेंगे कि हम indents को कैसे यूज़ करते हैं। सो, ज़्यादातर डॉक्यूमेंट्स में हम हर पैराग्राफ की स्टार्टिंग लाइन को इंडेंट करते हैं ताकि वह पैराग्राफ अलग अलग दिखाई दे। सो, जब हमें यूज़ करना होता है फर्स्ट लाइन इंडेंट, आप यहाँ पर फिर से देखिए इन इंडेंट मार्क्स को, यह है फर्स्ट लाइन इंडेंट, यह है हैंगिंग इंडेंट और ये है लेफ्ट इंडेंट। सो, जो भी टेक्स्ट को आप इंडेंटिंग करना चाह रहे हो उस टेक्स्ट को आप पहले सेलेक्ट कीजिए, देन आप इंडेंटिंग अप्लाई कीजिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक पैराग्राफ को इंडेंटिंग करना चाह रहे हो तब आप अपना कर्सर उस पैराग्राफ में कहीं पर भी रखिए और जो इंडेंट आपको यूज़ करना है उसे यूज़ कीजिए। फॉर एग्जाम्पल, अब हम हमारा कर्सर यहाँ इस पैराग्राफ में रखते हैं और अब हम ड्रैग करेंगे फर्स्ट लाइन इंडेंट, तब यहाँ इस पैराग्राफ की सिर्फ फर्स्ट लाइन मूव होगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम सेलेक्ट करते हैं पूरे पैराग्राफ्स और जब हम क्लिक करके ड्रैग करते हैं फर्स्ट लाइन इंडेंट, तब वह पूरे पैराग्राफ्स की फर्स्ट लाइन मूव होगी। सो, हम हमारे डॉक्यूमेंट के टेक्स्ट की फर्स्ट लाइन को मूव कर सकते हैं इस फर्स्ट इंडेंट मार्क की हेल्प से। यहाँ पर यह भी पॉसिबल है कि हम सारे लाइंस को इंडेंट कर सकते हैं एक्सेप्ट फर्स्ट लाइन के।
जब हमें यूज़ करना होता है हैंगिंग इंडेंट। जो भी टेक्स्ट को हम सेलेक्ट करते हैं उन सारे लाइंस को मूव करता है सिवाय फर्स्ट लाइन के। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर देखिए, हमने इन तीन पैराग्राफ्स को सेलेक्ट किए हैं और जब हम यहाँ पर आकर हैंगिंग इंडेंट पर क्लिक करके ड्रैग करते हैं तब आप देखिए यहाँ इस टेक्स्ट की फर्स्ट लाइन वैसी ही है और बाकी के लाइंस मूव हो रहे हैं। सो इस तरह से हम हैंगिंग इंडेंट को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है, अगर जब हमें हमारे डॉक्यूमेंट के सारे लाइंस को इंडेंट करना है तब हमें यूज़ करना होता है लेफ्ट इंडेंट मार्कर। सो अब हम यहाँ इस पूरे टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आकर लेफ्ट इंडेंट पर क्लिक करके ड्रैग करेंगे। तो आप देखिए यहाँ लेफ्ट साइड के सारे लाइंस मूव हो रहे हैं। सो नेक्स्ट है राइट इंडेंट। इस राइट इंडेंट की हेल्प से हम हमारे टेक्स्ट को नैरो कर सकते हैं, हम उसे नज़दीक कर सकते हैं राइट साइड से। अब हम इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे और हम यहाँ इस राइट इंडेंट पर क्लिक करके ड्रैग करेंगे। सो आप देखिए यहाँ इस राइट साइड की सारी टेक्स्ट मूव हो रही है। सो फर्स्ट लाइन इंडेंट से क्या होता है, हमारे पैराग्राफ की या फिर जो भी सेलेक्टेड टेक्स्ट है उस टेक्स्ट की सिर्फ फर्स्ट लाइन मूव होगी। सो हैंगिंग इंडेंट से क्या होता है, हैंगिंग इंडेंट से हमारे पैराग्राफ की या फिर कोई सेलेक्टेड टेक्स्ट की पूरी लाइंस मूव होगी सिवाय फर्स्ट लाइन के। और लेफ्ट इंडेंट से क्या होगा, लेफ्ट इंडेंट से हमारा जो भी सिलेक्टेड टेक्स्ट है या फिर हमारा जो पैराग्राफ है जहाँ पर हम इंसर्शन पॉइंट प्लेस किए हैं उस टेक्स्ट की सारी लाइंस मूव होगी। सो राइट इंडेंट से क्या होगा, राइट इंडेंट से हम हमारे टेक्स्ट को नैरो कर सकते हैं। अभी नेक्स्ट आप यहाँ पर देखिए, यहाँ इस पैराग्राफ ग्रुप में यहाँ पर है डिक्रीज इंडेंट और यहाँ पर है इंक्रीज इंडेंट। इन दो कमांड्स को भी यूज़ करके हम हमारे टेक्स्ट की इंडेंटिंग इंक्रीज कर सकते हैं या फिर डिक्रीज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अब हम इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे इंक्रीज इंडेंट, तब आप देखिए यह टेक्स्ट राइट साइड को मूव हो रही है। अगर हम यहाँ क्लिक करते हैं डिक्रीज इंडेंट पर, आप देखिए यहाँ टेक्स्ट का इंडेंट डिक्रीज हो रहा है। सो, इस तरह से हम indents को यूज़ करते हैं अपने टेक्स्ट की इंडेंटिंग करने के लिए। यहाँ पर हमारी फर्स्ट लाइन को इंडेंट करने के लिए हम टैब की भी यूज़ कर सकते हैं अपने कीबोर्ड से। सो टैब की को यूज़ करके हम फर्स्ट लाइन इंडेंट क्रिएट कर सकते हैं हाफ इंच की। सो, उसके लिए यहाँ पर हमें फर्स्ट लाइन के स्टार्टिंग में हमारा इंसर्शन पॉइंट रखना है और देन अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है टैब की। सो आप देखिए यहाँ पर हाफ इंच की इंडेंट अप्लाई हुई है। और आप यहाँ पर भी देखिए, यहाँ इस रूलर पर यहाँ पर फर्स्ट लाइन इंडेंट मार्कर भी राइट साइड में मूव हुआ है हाफ इंच को। सो ये आप पर डिपेंड रहेगा कि आप अपने टेक्स्ट को कैसे इंडेंट करना चाहोगे। और यहाँ पर हमें एक बात का ध्यान देना है, यहाँ पर आप जिस भी टेक्स्ट को इंडेंटिंग करना चाह रहे हो उस टेक्स्ट को आपको सेलेक्ट करना ज़रूरी है। अगर आप उस टेक्स्ट को सेलेक्ट नहीं करोगे तो वह इंडेंटिंग पूरे पेजेस को अप्लाई होगी और आपके पूरे डॉक्यूमेंट का स्ट्रक्चर डिस्टर्ब हो जाएगा। इसीलिए आप जिस भी टेक्स्ट को इंडेंटिंग करना चाह रहे हो उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है।
इसे आप वन और फाइव फाइव और टेन टाइम्स प्रैक्टिस कीजिए, जब आप इसमें परफेक्ट हो जाओगे। इजी से आप रैंडम टेक्स्ट को जनरेट करें और प्रैक्टिस करें। सो, ये थे indents. अब हम देखेंगे TABS. सो TABS को यूज करके हम अपने टेक्स्ट की प्लेसमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट से जब हम टैब की प्रेस करते हैं तब वहाँ हाफ इंच का इंडेंट क्रिएट होता है, राइट? फॉर एग्जाम्पल अगर हम चाहते हैं कि वह हाफ इंच से भी ज़्यादा मूव हो एकदम से, क्या हम ऐसा कर सकते हैं? ऑफ कोर्स हम ऐसा कर सकते हैं। सो, वो हम कर सकते हैं Tab Stops को यूज़ करके। ये अभी हम सीखेंगे, आप कंफ्यूज मत होइए, जस्ट हम एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। सो, जब हम सेट करते हैं Tab Stops अपने रूलर पर, जब हम टैब की प्रेस करते हैं तब अपना कर्सर वहीं जाकर रुकेगा जहाँ पर हमने Tab Stops को सेट किए हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने रेज्यूमे तो देखी होगी, रेज्यूमे में टू साइड्स रहते हैं, एक साइड का टेक्स्ट लेफ्ट अलाइन रहता है और दूसरे साइड में राइट अलाइन रहता है। सो, वो हम क्रिएट करते हैं इन टैब स्टॉप को यूज करके। सो फॉर एग्जाम्पल अगर आपसे कहा जाए कि आपको एक लिस्ट बनानी है, आपको एक साइड प्रोडक्ट्स के नाम लिखना है और दूसरी साइड उसकी प्राइस लिखना है, आपको इस तरह से एक लिस्ट क्रिएट करना है। तब आप क्या करोगे, तब आप यहाँ पर प्रोडक्ट का नाम लिखोगे और स्पेस बार को प्रेस करते हुए उसको यहाँ पर इतनी दूर पर लेके आकर यहाँ पर प्राइस लिखते हो, राइट? सो इस तरह से हम करते हैं। सो स्पेस बार को हम यूज करते हैं स्पेस देने के लिए, ना कि इतनी ही दूर तक स्पेस देने के लिए, ओके? सो अगर हमें इस तरह की स्पेस क्रिएट करना है तब हम यूज करते हैं Tab Stops. सो अब हम वो सीखेंगे। सो, उससे पहले आप यहाँ पर देखिए, यह है टैब सेलेक्टर, जो ये वर्टिकल रूलर में यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है ना, यह है टैब सेलेक्टर। और जब हम यहाँ हमारा माउस पॉइंटर होवर करते हैं, यहाँ पर हम इनके नाम देख सकते हैं। जैसे जैसे हम इन पर क्लिक करते जाएंगे वो चेंज होते जाएंगे। सो ये है लेफ्ट टैब, ये है सेंटर टैब, ये है राइट टैब, ये है डेसिमल टैब, ये है बार टैब, ये है फर्स्ट लाइन इंडेंट और ये है हैंगिंग इंडेंट। सो अब हम देखेंगे कि हम टैब स्टॉप को कैसे सेट करते हैं। सो, अब हम यहाँ पर हेडिंग देंगे आइटम नेम। सो, अब हमें यहाँ पर प्राइस की हेडिंग क्रिएट करना है। सो, हमें यहाँ पर से डायरेक्ट यहाँ पर जंप करना है, हमें यहाँ पर स्पेस बार बिल्कुल यूज नहीं करना है। सो, जब हम क्या करेंगे, सो, जब हम सेट करेंगे Tab Stops, सो अब हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे राइट टैब। ये सेट करने के बाद हम यहाँ इस रूलर के बॉटम एज पर आकर क्लिक करेंगे, इसके किनारे पर हम क्लिक करेंगे। अब क्या हुआ, यहाँ पर टैब स्टॉप सेट हो गया है। अब जब हम प्रेस करेंगे टैब की, तब वह डायरेक्ट से यहाँ पर आकर रुकेगा। सो, अब ये टैब स्टॉप क्रिएट हुआ है। सो, अब क्या करेंगे मीन्स, अब हमें हमारे कर्सर को यहाँ पर लेके आना है। सो, अब हमारा कर्सर कहाँ पर है, हमारा कर्सर है आइटम नेम के पास। अब हम प्रेस करेंगे टैब की। तो आप देखिए, जब हम एक बार टैब की प्रेस करते हैं, सब डायरेक्ट से हमारा कर्सर यहाँ आकर रुक गया है जहाँ पर हमने टैब स्टॉप को सेट किए हैं। सो, अब हम हमारा टेक्स्ट यहाँ पर से एंटर कर सकते हैं। सो, अब हम यहाँ पर हेडिंग देंगे प्राइस।
ओके, सो देन फिर हम यहाँ एंटर प्रेस करेंगे, फिर हम यहाँ पर लिखेंगे प्रोडक्ट वन, फिर देन हम प्रेस करेंगे टैब की, फिर यहाँ उसकी प्राइस, फिर एंटर प्रेस करेंगे, फिर लिखेंगे प्रोडक्ट टू, फिर देन हम प्रेस करेंगे टैब की, फिर उसकी प्राइस। सो, इस तरह से आप टैब स्टॉप्स को यूज़ कर सकते हो। सो, आप ऑलरेडी है सो टेक्स्ट को भी मूव कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर कुछ टेक्स्ट है। सो, अब हम चाहते हैं कि ये डेट्स यहाँ पर से यहाँ पर मूव हो। सो, अब हमें इन डेट्स को इस टेक्स्ट से अलग करना है। तो अब हम क्या करेंगे, अगर हमें इस टेक्स्ट को टैब स्टॉप सेट करना है तब हमें इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना होता है। अगर हम नहीं सेलेक्ट करेंगे तब वहाँ टैब स्टॉप्स आपकी पूरी डॉक्यूमेंट को अप्लाई होंगे। पहले हम इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे। सो ये टेक्स्ट सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर आकर सेलेक्ट करेंगे फिर से राइट टैब। सो ये सेट करने के बाद आप यहाँ रूलर पर आकर इस बॉटम एज पर आप क्लिक कीजिए टैब स्टॉप को सेट करने के लिए। सो, अब टैब स्टॉप सेट हुई है। सो, अब हम क्या करेंगे, जो भी टेक्स्ट को आपको मूव करना है उस टेक्स्ट के सामने आप अपना कर्सर प्लेस करें और देन आप प्रेस करें टैब की। सो, अब हमें इन डेट्स को मूव करना है। सो, अब हम इस डेट के सामने हमारा इंसर्शन पॉइंट रखेंगे और अब हम प्रेस करेंगे टैब की। सो, आप देखिए वह टेक्स्ट यहाँ से यहाँ पर जंप हो चुका है। सो, इस तरह से हम टैब स्टॉप्स को क्रिएट करते हैं। अगर आप चाहें तो इन डेट्स को भी आप मूव कर सकते हैं। उसके लिए हमें इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर टैब स्टॉप पर क्लिक करके हमें ड्रैग करना है। सो, आप देखिए इस तरह से हम इन्हें मूव भी कर सकते हैं। सो, आप यहाँ पर एक से भी ज़्यादा टैब स्टॉप्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरह से हम टैब स्टॉप्स को क्रिएट करते हैं। अभी नेक्स्ट है इन टैब स्टॉप्स को कैसे रिमूव करें। जिन टैब स्टॉप को हम यूज़ नहीं कर रहे हैं उन्हें हमें रिमूव कर देना चाहिए। सो, उन्हें रिमूव करने के लिए आप उस टैब स्टॉप पर क्लिक कीजिए और इसे इधर नीचे की तरफ ड्रैग कीजिए, तब वह ऑटोमेटिक से रिमूव हो जाएगा। सो, इस तरह से हम टैब स्टॉप्स को सेट करते हैं और उन्हें रिमूव करते हैं। सो, यहाँ पर एक और टॉपिक है, वो भी हम कंप्लीट करेंगे। वो टॉपिक है show hide command. For example अगर आप देखना चाहोगे कि आपने आपके डॉक्यूमेंट में कहाँ पर स्पेसेस यूज़ किए हैं, कहाँ पर TABS यूज़ किए हैं, सो उन सब हिडन कैरेक्टर्स को देखने के लिए हम इस शो हाइड कमांड को यूज़ करते हैं। सो आप यहाँ पैराग्राफ ग्रुप में देखिए, ये है शो हाइड कमांड और यहाँ पर देखिए आप show paragraph marks and other hidden formatting symbols. This is specially useful for advance layout task. यहाँ ये show hide button hidden characters, जो भी TABS, जो भी स्पेसेस हम हमारे डॉक्यूमेंट में यूज़ करते हैं, इस शो हाइड कमांड पर क्लिक करने से वो हमें डिस्प्ले होगी। सो, अब हम देखना चाहते हैं कि हमने हमारे डॉक्यूमेंट में स्पेस बार को कहाँ पर यूज़ किए हैं और हम TABS को कहाँ पर यूज़ किए हैं। सो, अब हम यहाँ शो हाइड कमांड पर क्लिक करेंगे तो आप देखिए यहाँ इस टेक्स्ट में हम स्पेस यूज़ किए हैं, जो आप ये डॉट्स देख रहे हो ना, इसका मतलब है कि हमने स्पेस बार यहाँ पर यूज़ किए हैं। और नेक्स्ट आप ये जो एरो मार्क्स देख रहे हो ना, ये TABS के इंडिकेटर है। यहाँ पर हमने TABS यूज़ किए हैं हमारी टेक्स्ट को सेपरेट करने के लिए। अगर हम इन्हें डिलीट करना चाहते हैं तब हमें प्रेस करना है बैक स्पेस अपने कीबोर्ड से। सो, इस तरह से हम हमारे डॉक्यूमेंट के हिडन कैरेक्टर्स को इस शो हाइड कमांड की हेल्प से देख सकते हैं।